Hello friends, welcome to my channel sweety godara. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे झटपटी मिनटों में सूजी और आलू का क्रिस्पी क्रिस्पी नाश्ता, जैसे कि आपको दिख रहा है। तो फ्रेंड्स, ये सूजी और आलू के कटलेट हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगे थे और दिखने में भी लगे थे और झटपट बनकर तैयार हो चुके थे। तो फ्रेंड्स, चलो बनाना स्टार्ट करते हैं आलू और सूजी के कटलेट। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें क्या करना है, मिक्सचर तैयार करना है सूजी का। यहाँ पर मैंने लिया है दो चम्मच ऑयल और यहाँ पर थोड़ा सा चाट मसाला, यहाँ पर हरी मिर्च बारीक कटी हुई, साथ में मैंने ऑर्गेनो चिल्ली फ्लेक्स, हरा धनिया बिल्कुल बारीक कटा हुआ और साथ में नॉर्मल जो नमक होता है सादा वो नमक है और साथ में मसाला, गरम मसाला या किचन किंग आप जो भी लग सकते हैं। और एक छोटे बोल में यहाँ पर मैंने ली थी सूजी। तो सबसे पहले हमें क्या करना था, पैन लेना था, उसके अंदर मैंने ऑयल या घी जो भी होता है यूज़ करना है आप उसको डाल दो। और जितने भी ये हमारे मसाले थे, चिल्ली फ्लेक्स, धनिया और नमक, सारे मसालों को तेल गर्म होने के बाद उसके अंदर मिला दिया। तो फ्रेंड्स, इसमें क्या करना है, इसका जो है हमें मेजरमेंट लेना बहुत ज़रूरी है। जितनी भी सूजी होती है उसका चार गुना पानी यहाँ पर मैंने लिया है। जब ये हमारा मसाले गर्म हो चुके थे उसके अंदर सबसे पहले मैंने उसी बोल में चार गुन चार बोल पानी ले लिया है। यही ध्यान रखना है क्योंकि सूजी जो है वो बहुत ज़्यादा पानी सोखती है और उस अगर इतना नहीं डालेंगे तो हमारा बैटर जो है अच्छा नहीं बनेगा। और जब ये पानी गर्म हो जाएगा तो जो एक बोल हमारी सूजी थी उसको इस पानी के अंदर थोड़ा-थोड़ा करके मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें ऐसा कुछ नहीं है, मैंने ये मसाले लिए हैं ये नहीं लिए हैं, आप अपने हिसाब से भी अपने नॉर्मल मसाले या अगर आपको एक्स्ट्रा चिल्ली फ्लेक्स वगैरह डालने हैं या धनिया अलग से डालना है, जो भी डालना है आप इसके अंदर डाल सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसको चलाते रहना है। इसको 10 मिनट के लिए ढक के रख दोगे तो हमें चलाने की भी ज़रूरत नहीं थी क्योंकि नॉन स्टिक पे ये चिपकेगी नहीं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये जो है हमारा डो जो है बिल्कुल रेडी हो चुका था, सूजी बिल्कुल पककर तैयार हो चुकी थी। इसको ठंडा करना है। तो फ्रेंड्स, उसके अलावा अब हम दूसरा बैटर अपना मिक्सचर तैयार करेंगे। यहाँ पर वही सेम मैंने धनिया लिया है, हरा धनिया बारीक कटा हुआ। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने चाट मसाला, थोड़ी सी कसूरी मिर्च लाल और यहाँ पर गरम मसाला, यहाँ पर जीरा पाउडर, यहाँ पर जो नॉर्मल नमक है फ्रेंड्स वो लिया है। यहाँ पर थोड़ा सा मोटा मोटा सा पिसा हुआ सूखा धनिया। तो फ्रेंड्स, तीन से चार यहाँ पर मैंने आलू लिए हैं और ये जो झटपट कटलेट बनकर तैयार हो गए थे ये बहुत ही यम्मी और टेस्टी लग रहे थे फ्रेंड्स। अब यहाँ पर क्या करना है, आलू को मैश करना है।
तो आलू को हम कद्दूकस भी कर सकते हैं और अगर कद्दूकस नहीं करना है तो मैशर से मैश कर सकते हैं और इसका बारीक सा पेस्ट बना लेते हैं, जैसा कि आपको दिख रहा है। अब हमारे आलू जो है अच्छे से मैश हो चुके थे। यहाँ पर वो सूजी वाला हमारा मिक्सचर था, वो भी बिल्कुल अच्छे से स्मूथ बन गया था। उसको थोड़ा सा हम हाथ से सॉफ्ट कर लेंगे। अब आलू वाला मिक्सचर जो है उसके अंदर हमने सूजी वाला मिक्सचर मिला लिया है। थोड़ा सा क्योंकि यहाँ पर नमक मिर्च कम हो जाता है, इसलिए हमने यहाँ पर ये मसाले जो हैं लिए हैं। आप मसाले अपने टेस्ट के अनुसार भी ले सकते हैं, कम या ज़्यादा जैसे भी आपको खाने हैं। और अब इसको अच्छे से मैश करना है। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। ये जो कटलेट हैं बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं, जैसा कि आपको दिख रहा है। तो फ्रेंड्स, एक अच्छा सा स्मूथ सा डो बनाकर उस पर थोड़ा सा मैंने यहाँ पर घी लगा लिया है। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो कटलेट को गोल शेप दे सकते हैं, चाहे कैसे भी किसी भी शेप में आप ट्रायंगल में या फिर कैसी भी शेप में आप इसको शेप दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर जैसे शाम को कोई आ रहा है तो हम इनको मॉर्निंग में भी बना के फ्रीजर में किसी भी कंटेनर बॉक्स वगैरह में डालकर इनको रख सकते हैं। तब कोई आए उसी टाइम झटपट से सर्व हो सकते हैं, इनमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने अपनी गोल गोल से कटलेट से रेडी कर लिए हैं। आप भी बिल्कुल इसी तरह से सारे अपने कटलेट रेडी कर लेना। तो फ्रेंड्स, इसी तरह मैंने अपने सारे कटलेट बॉल्स या फिर टिक्कियाँ रेडी कर ली हैं। अब क्या करना है, रिफाइंड जब अच्छे से गर्म हो जाएगा
तब अपनी टिक्कियों को एक एक करके रिफाइंड में छोड़ना है।
सारी टिक्कियों को एक साथ नहीं डालना है, उन्हें अच्छे से फैलने के लिए जगह भी ज़रूर चाहिए होती है। कढ़ाई में अगर हम सारी एक साथ डाल देंगे तो वो चिपक जाती हैं, जैसा कि आपको दिख रहा है। तो फ्रेंड्स, एक एक करके ही इन्हें चम्मच से या पौनी से हम पलट सकते हैं एक एक करके। और इसी प्रकार जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है, तो ये बहुत ही आसानी से बनकर हमारे जो हैं कटलेट रेडी हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अब वो हो चुके थे पहले वाले, अब मैंने दूसरे वाले डाल दिए हैं, देखिए। और अगर इनको एक तरफ से पकने के बाद हम पलटेंगे छोटी वाली चम्मच की सहायता से, तो इनमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी हमें पलटने में या फिर इनके चिपकने में। ये आसानी सर से बिल्कुल बनकर तैयार हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये recipe बहुत ही सिंपल है, झटपट से अगर कोई हमारे घर में मेहमान आता है, गेस्ट आता है और कुछ भी नहीं है, हमें मार्केट जाना होता है, तो उसकी बजाय घर पे मिनटों में हम ये कटलेट रेडी कर सकते हैं। इनको हम सॉस के साथ, ग्रीन ग्रीन चटनी के साथ कैसे भी आसानी से खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की recipe आपको कैसी लगती है मुझे ज़रूर बताना, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना, और ताकि मैं इसी तरह टेस्टी टेस्टी recipe आपके सामने लाती रहूं और आप मेरी recipe को एंजॉय करते रहें। ये बहुत ही आसान और सिंपल recipe थी और टेस्टी बनकर तैयार हो गए थे हमारे कटलेट। तो फ्रेंड्स, जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ आप सबके साथ। Okay, till then bye bye.